राम रामसा आज कल चुनाव की गर्मा गर्मी चल रही है और आप भी सोच रहे होगे मैं भी सोच रहा हूं मैं सीधा टू दा पॉइंट आता हूं अब वो वक्त नहीं राग गुमाफिरा के बात करने की कोई आप सकता नहीं है आप भी जान दे हो चुनाव प्रचार में बहुत कम समय रह गया है और जिस तरह का परदशन में पूरे छेत्र में देखता आ रहा हूं ऐसा तूफानी दोरा नौजवानों में इतना जोश मैंने कभी अलिगड में और इग्लास में भी इस तरह का जोश उस्तान नहीं देखत लेकिन एक बात गौर एक बात गौर करने की है आप नोट कर रहे होगे वह लोग जिनकी नदर निगाह कभी आपके तरफ गई नहीं सत्ता की मलाई ये लोग खाते गए चाटते गए किसान को भाव नहीं मिला देश में सबसे महंगी बिजली उगाई आप से की गई नोट बंदी की माराथ पर पड़ी नोकरी के लिए जब नोजवान जाता था लखनव आप पे लाठिया चलाई गई प्रदेश के विश्विजाले में घुसकर लाठी चलाई गई किसान दिल्ली में तेरा महिने से बैचे थे किसान संगठनों ने का चलो लखनव भी चलो लखनव भी चलो मुख्यमंत्री ने तुरंत ट्वीट करके दमकाना शुरू कर दिया कि ये दिल्ली नहीं लखनव है और आज वही लोग कितने कमजोर हो गए रोज मेरा नाम ले रहे हैं रोज आपको कुकार रहे हैं क्या मजबूरी है क्या दबाव है यह हमारी एकता है इन्हें हमारी एकता बर्दास नहीं हो पा रही जैसे अब का बिरंदी ने बिजिंदा जी ने 36 जाती जुड़ रही है क्यों जुड़ रही है क्योंने समझ मारी बात अकेले रह जाओगे तो मारे जाओगे और इकटा हो जाओगे तो खदेडा होगा जंदावार बहुत हो गया है है ऐसी सरकार हमें नहीं चाहिए जहां किसान की कोई सुनवा ही ना हो यह उत्यां सबसे उत्म फी यह उत्यां सबसे उत्थ लेकर आपका इतना बड़ा दिल होना चाहिए के आप गल्ती माशब से मांगे गी ऑमेश कर्चा कर रहे थे कि राजनिति और नेतिकता कि पुराने लोग बुदूर्ग हैं बता देंगे छोदीच चरंशिंग से कोई भेहतर उधारन नहीं है कि अगर हम नेतिकता की बात करें गए चारित्रिक गुणोंकि बात करेंगे सच्चाई और इमांदारी की बात करेंगे उनसे बहतर कोई मिसाल बारतिय राजनिती में नहीं है और हम इस बात की चर्चा कर रहे थे कि अक्सर आज कल तो मारा मारी हो रही है कि हम अपनी संख्या बढ़ाएं लेकिन चोई साथ कभी कभी चुनावी सवा में खड़े होके कह देते ते जब उन्हें कुछ कहता था कि उम वो जनता के आगे जुकना जानते थे और जनता को मोरना जानते थे लेकिन आज उसक्ता में बैटे हैं अब वक्त आगिया कि आप ऐसा वोट करो ऐसा वोट करो कि इनका आप तोड़ सकते हैं अभी मैं देख रहा था योगी जी का ब्यान कहते मैं इन्हें दो लड़के साथ आये हैं दंगा करने चोद्री चरंसिंग की मैं कमें उनका नाती हूं इस छेत्र ने मुझे जाना है बहुत करीच से आपने देखा ये मतुरा का छेत्र आप जानते हो घर-घर में आपके रिष्टे और संबंद हैं मैं 5 साल वहां सांसद रहा कोई एक आदमी आपके बीच यह जैन चोद्री योगी जी मुझे काएंगे योगी जी मुझे पर इजाम लगा रहा है कि मैं दंगाई हूं यह मैं दंगे को भड़का सकता हूं मैं याद दिलाना चाहता हूं मेरे भाबा थे चौद्री चरंसिंग कि 1970 में 1970 में उत्तपदेश में गुंडा कानून चौद्री चरंसिंग की कलम थी वो कानून उन्होंने बनाया था बाबाजी आपने कोई कानून ने बना रखता और योगी बावा जो कह रहे हैं कि इनकी गर्मी निकाल दूंगा और मैं जून में सिम्ला जैसी ठंड हो जाएगी मुझे लग रहा कि पिसले हफ्ते जो एक शीत लैर आई थी इनका माथा बहुत बढ़ा इनको ठंड लग गई है कि अधारी ऐसा भर-भर के वोट दो पीवियंग के मशीन को ऐसा भर के दो नलके के बटन एंटम के बटन को ऐसा दबाओ यह भारती जनता पार्टी के जो चर्वी चड़ रही है सारे नेताओं की चर्वी उतार दो आख और यह मैं आपको वादा करता हूं गो रही ए छेत्र का केंद्र बिंदू है मैं सोच समझ के वादा करता हूं यूँ नहीं करता हूं यह कोई असाधारण काम नहीं है सरकार के लिए और इस छेत्र के जहां यह सवा हो रही है इस छेत्र के विकास में इसकी बड़ी भूमका रहेगी और आजपास के छेत्रों को भी लाब मिलेगा इसे टाउन एरिया हम घोशित कराएंगे मैं यह भी कहना चाहता हूं कि जोग की बात भी थी मुझे अलिगर छेत्र के कुछ खिसानों ने चिठी लिखकर बताया यहां बड़ी पुरानी बांग चल रही है चौधी अजीर सिंग्जी ने कोशिस की थी लेकिन वो काम्यावी हम लोगों को नहीं मिल पाई वो यहां गन्ने का उत्पादन एक समय पर होता था और यह मांग थी कि चीनी की मिल यहां कहीं ना कहीं बननी चाहिए बात है कि नहीं ब्यबारिक है उस ओर भी हम लोग ध्यान देंगे और आपकी फसल लाया की बहुत अच्छी है आलू की पैदावार बढ़िया है लेकिन भाव नहीं मिलता किसानों को भाव नहीं मिलता तो मैं और अखिलेज जी लगातार दोड़े कर रहे हैं प्रेस वारता कर रहे हैं सभाय कर रहे हैं लोगों के बीची और रोज के उन कारिकरों में मैं रोज गौर कर रहा हूं कि जहां अखिलेज जी बोल रहे हैं वो कह रहे हैं इस सरकार ने पाम उयल को बढ़ावा दिया ग्यारा हजार करोर का नया मिशन मोदी जी ने फीता काटा है कि हम पाम ओयल के खेती करना चाहते है अगर पाम ओयल की खेती को सरकार बढ़ावा देगी तो लाया कि आपके फदल को क्या भाब मिल जाएगा सरसो के तेल को बढ़ाईए जो राशन की विवस्ता है जो पीडियेस की विवस्ता है लोगदल तो पहले ही क्या चुका है और समाजवादी पार्टी के घोशना पत्र में भी शामिल हुआ कि हम जहां संभव हो जहां पादल का केंद्र हो आलू को भी राशन में चोड़ेंगे और सरसो काते यह भी जो गरीब राशन को दिया जा सकते है आज आप सोच रहोगे मैं इतना गरम होके क्यों बोल रहा हूं क्यूंकि हमें भूलना नहीं चाहिए बहुत संगर्श करके यहां तक हम पहुचे हैं आज एक खास दिन है आज देजबर का किसान आंदोले थे और कह रहे हैं कि आज हम विश्वास घाज दिवस मना रहे हैं विश्वास घाज दिवस क्यों तेरा महीने अंदोलन चला साथ सच ज़्यादा लोग सहीद हुए लखिमपूर में गाड़िया रौंध के चली गई मंत्री जी अभी जो है मंचों बे बैठते हैं उनका पूरा संबान भारती जनता पार्टी करती है और सेख सरकार ने मोदी जी ने जो किसान संगठनों को उठाने के लिए जो वादे किये थे कि तुम लोट जाओ अपने धरों में तुमारी सारी बाते मान ली गई उन में से कोई वादा अभी पूरा नहीं हुआ ना तो MSP की समिती ना जो मुकद में दर्द हुए थे छप्पे जन्वरी में इस छेत्र से भी ट्रेक्टर गए होंगे यहां भी कोई किसान होंगे जिनके खिलाब मुकद में दर्द होंगे मुकद में वापिस हुए हैं क्या ना किसानों के विरुद दर्द मुकद में वापिस हुए ना जो बड़ी बात थी भाव की उसका कोई उपाय लिकला और इसलिए हमने और समाज़वादी ने बैठके तैय किया है कि राज सरकार भी MSP घोचित कर सकती और हमारी मांग पहला काम होगा विदान सबास्त्र में हम इसको पारित करेंगे के केन सरकार MSP के लिए कानून लाएं और पारित करें ताकि पूरे देश की किसानों को लाब मिलें मैं यह भी कहना चाहता हूँ बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आपने मुझे सोपी है आज चोधिय अजी सिंग्डिय हमारे बीच नहीं है चोधिय चरंज सिंग्ग की याद आपके मने में आज भी दिल में तादा है मैं चाहता हूँ को एक बार मौका दो एक बार मौका दो और आप देखोगे लगनाओं में आपका वर्चस्व क्या होगा आप क्या आगे सरकार जुके गई कि सरकार बनाएगी तो पूरा आजी बात देना दस तारीक को अगर आग मुझे ताकत देना चाहते हो तो बीरपाल को अपनी वोट परिवार वालों की वोट मौले